कि हम जो भी जितना भी समय दे रहे हैं, भगवान की पूजा है। भारत की सेवा, राष्ट्र की सेवा, ये हमारे भगवान की पूजा है और सच्ची मानिए भगवान की पूजा है। वो नाच पड़ता है सामने वाला, देखते ही नाच पड़ता है। हम कोई हीरो है क्या? हम कोई अभिनेत्री है क्या? कि हमको देखकर कोई खुश हो जाए, बाबा जी है यार।
जय जय श्री राधे।
श्री राम। भारत माता की
माता के।
देश की सेवा कर रहे सब कुछ कर रहे हैं बट मन विचलित रहता है। हमेशा लग रहा है किसी के लिए कुछ कर ही नहीं पा रहे।
नहीं, मन को आनंद चाहिए, एक ध्यान रखना। तब लग कुशल न जीव को सपने हो मन विश्राम। जब लग भजत न राम को शोक धाम तज काम। शरीर राष्ट्र सेवा में है, पर मन को आनंद की भूख रहती है। सबके मन को, आपको ही नहीं, पूरे संसार में जितनी भी क्रियाएँ हो रही वो सब सुख प्राप्ति के लिए हो रही आप हमारी बात को गौर से देखना। जितनी भी क्रियाएँ हो रही, चींटी से लेकर सबका उद्देश्य सुख प्राप्ति करना, सुख भोगना, सबकी चाह है। आप इस विषय पर सहमत है? सबकी सब क्रियाओं का उद्देश्य सुख प्राप्ति है, लेकिन सबको दुख भोगना पड़ता है। इस बात को भी आप समझ रहे हैं ना? सुख प्राप्ति की चाह से सब क्रियाएँ कर रहे हैं। जितनी जेल भरी है, वो सुख प्राप्ति की चाह की क्रियाओं से ही भरी है। जितने पाप होते हैं, वो सुख प्राप्ति की चाह की क्रिया से ही होते हैं। आप ध्यान दे रहे हैं ना? इसका मतलब है सुख की तो चाह है, पर चेष्टा गलत है, मार्ग गलत है। तो जेल है, रोग है, नरक है, पाप है, दुर्गति है। लेकिन चाह पकड़ी गई सबके अंदर सुख की, सुख भोगने की। अब जो हमारा राष्ट्र सेवा में रहे, आपने कहा मैं सब कुछ करता हूँ, पर मेरा मन अशांत है तो वो नहीं करते हो जिससे मन शांत हो। सा वही मन कृष्ण पदारविंदयो। हम इसीलिए कई बार अपने राष्ट्र सैनिकों को सम्मानित भाव से, पूज्य भाव से आदर पूर्वक ये कहा कि मन को जो काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, ये शत्रु परास्त कर रहे हैं, इनके लिए बाहरी राइफल काम नहीं करेंगे। बाहर से आए हुए शत्रु पर हम विजय अपने अस्त्र बल से, बौद्धिक बल से प्राप्त कर, लेकिन आंतरिक जो अटैक हो रहा है हमारे अंदर, उसको आध्यात्मिक बल से ही मार सकते हैं और कोई बल नहीं है।
ये जो मन अशांत है, इसको कैसे, इसे अध्यात्म बल से सुधारना है। ज़्यादा अध्यात्म बल के लिए कोई ये करने की ज़रूरत नहीं, अगरबत्ती धूप बत्ती आरती। ये अध्यात्म का एक बाहरी अंग है। जो अध्यात्म है, वो चिंतन प्रदान होता है। हमारी हर बात को समझते जाना कि अब हमारे पास टाइम नहीं कि मैं आरती करूँ, मैं वो कह नहीं रहा। मेरे पास टाइम नहीं कि भगवान को विराजमान करके पूजा, वो मैं कह नहीं रहा, क्योंकि एक बाहरी अंग है ये। अध्यात्म का वास्तविक जो पूर्ण अंग है, वो चिंतन है। अगर हमारा नाम चिंतन होने लगे भगवान का और उसका अधिक अभ्यास बढ़ने लगे तो हमारे अंदर आध्यात्मिक पावर आ जाएगा जो हमारी बुद्धि को कंट्रोल करेगा। इस पूरे सिस्टम को, शरीर के सिस्टम को बुद्धि कंट्रोल करती है। शरीर एक रथ है रूपक में, इंद्रियाँ इसके घोड़े हैं, मन उसकी लगाम है और बुद्धि उसका सारथी है। पूरा कंट्रोल करने वाला बुद्धि है। अगर वही बेवकूफ़ हुआ, सारथी ड्राइवर ही बेवकूफ़ हुआ तो एक्सीडेंट होने में देर नहीं लगेगी, या वो नशे में हुआ तो वो मार देगा हमको। तो हमारी बुद्धि तो है, लेकिन बुद्धि को कंट्रोल करने वाला विवेक नहीं अध्यात्म का। हमारी बुद्धि अगर ठीक कंट्रोल न करे, हम अपने को छूट कर देंगे। बहुत हो गया यार, कितना सहे, क्या क्या वो दिमाग। इसके लिए अध्यात्म बल चाहिए। अगर हम निरंतरता नाम जप करने का अभ्यास करें और हमारा सोच कि हम जो भी जितना भी समय दे रहे हैं, भगवान की पूजा है, भारत की सेवा, राष्ट्र की सेवा, ये हमारे भगवान की पूजा है और सच्ची मानिए भगवान की पूजा है। अगर आप बंदूक से सेवा कर रहे हैं तो मैं माला से सेवा कर रहा हूँ अपने राष्ट्र की। हर समय नाम जप करते हुए, भजन करते हुए मेरा राष्ट्र सुखी हो। तुम बाहरी शत्रुओं से रक्षा कर रहे हो, हम आंतरिक शत्रुओं से रक्षा कर रहे हैं। हम तुम्हारे अंदर के शत्रुओं से लड़ने की बात तुम्हें बता रहे हैं। आंतरिक बल तुम्हें प्रदान, ऐसा नहीं जैसे आप हमारे पास आए तो खाली नहीं जाएगा, आपको एक आध्यात्मिक बल मिलेगा, एक जो आप खुद अनुभव करेंगे, एक जो यहाँ एक शांति मिलेगी आपको, एक जो एक आनंद जैसा मिलेगा, वो आपको किसी क्रिया से नहीं मिलेगा, क्योंकि भागवतिक है ये भजन के प्रभाव से। हम भी सेवक है राष्ट्र के और आप भी सेवक हैं। बस बात इतनी संभालनी है कि मन को खुराक चाहिए आनंद, और ये छोटे मोटे आनंद में टिकने वाला नहीं। जैसे पुरुष शरीर या स्त्री शरीर, इसमें मन हमारा कहता है इस शरीर में सुख है, लेकिन बहुत बार उस शरीर का सेवन करने के बाद मन कहने लगता है नहीं इसमें नहीं उसमें, इसमें नहीं इसमें। आप इसकी चाल को पकड़ते जाइए। अर्थात जितने भी भोग भोग लिए जाए ये कभी संतुष्ट नहीं होगा, क्योंकि ये भोगानंद नहीं चाहता है, भगवदानंद चाहता है। पूरा जीवन भोगते हो जाता है पर ये शांत नहीं होता। इसलिए हमारी प्रार्थना है, एक बार इसको गलत रास्ते से रोककर नाम में लगाइए और राष्ट्र सेवा को भजन समझिए और परिवार को अपना भगवान मानिए, परिवार को भी।
अपने परिवार में भगवत भाव रखो। मेरी पत्नी, मेरा पुत्र, मेरा परिवार, मेरे बूढ़े माता पिता मेरे लिए हर समय चिंतित रहते हैं। मुझे हर चेष्टा उनके सुख के लिए करनी है, राष्ट्र सुख के लिए करनी है। अभी आनंद का अनुभव आने लगेगा यदि अध्यात्म चिंतन में नाम चलाने लगो। इसलिए हम सबसे कहते क्या जाता है? हम कहते कभी माला मत पकड़ो, अभ्यास करो। राम कृष्ण हरि जो नाम प्रिय हो, हम तो राधा राधा राधा, जो नाम प्रिय हो, फिर आप देख लेना आनंद की उफान आती है। दो किलोमीटर में सुबह रात्रि में जब हम आए, ठसा ठस दो किलोमीटर भरे हुआ था। सबको देखना, सबको प्रणाम करना, सबको आनंद प्रदान करना, ये फ्री नहीं होता, ये अंदर से दिया जाता है। वो नाच पड़ता है, सामने वाला देखते ही नाच पड़ता है। हम कोई हीरो है क्या? हम कोई अभिनेत्री है क्या? कि हमको देखकर कोई खुश हो जाए, बाबा जी है यार, किस बात से? अध्यात्म सुख से। और या कोई आनंद से नाच रहा है, दो ही बातें हुई, या तो प्रेम में रो रहा है या आनंद में वो नाच रहा है। क्यों? अध्यात्म। तो वही अध्यात्म मन को विश्राम देगा, मेरी बात मान लो। इसलिए नाम जप कीजिए, परिवार से बहुत प्रीति रखिए। परिवार के लिए तुम्हारा ये राष्ट्र सेवा का जीवन जो है, राष्ट्र सुख का जीवन जो है, वो परिवार के लिए बहुत सुखदायक है। इसे कभी कोई ऐसा कार्य न होने पावे जिससे आपके परिवार को दुख हो, हमारे राष्ट्र की हानि हो। इसलिए खूब नाम जप। नाम के बिना आप अध्यात्म बल नहीं प्राप्त कर सकते और अध्यात्म बल के बिना मन को कंट्रोल नहीं कर सकते, क्योंकि आप परिवार से दूर हैं। आप कहीं भी तैनात किए जा सकते हैं। आपका परिवार का प्रेम आपको खाएगा अंदर से, वो आपको तोड़ेगा, फिर राष्ट्र प्रेम लघु हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। फिर आप विक्षिप्त होने लगेंगे, आप असंतुष्ट होने लगेंगे। यार क्या ज़िंदगी है, दो महीना हो गए ना घर गए ना किसी से मिले, या आठ महीना हो गए या दस महीना हो गए, ऐसा नहीं। आप एक संत हैं, पक्का मानिए। हम सैनिक का इसीलिए सम्मान करते हैं संत की तरह, क्योंकि हमने वो ज़िंदगी जी है गंगा के किनारे। वही ज़िंदगी आप राष्ट्र सेवा में जी रहे हैं। कहीं भी पहाड़ में लगा दिए, कहीं भी लगा दिए, महीनों अपने परिवार से दूर, जैसी व्यवस्था हुई उसमें जीते हुए आप खड़े, ये सब अंदर के नहीं जानेंगे। अंदर जो आनंद ले रहे हैं ना, वो तो नहीं जानेंगे। गाड़ी है, बंगला है, अंगरक्षक है, सब व्यवस्था है। आप एक संत हैं तो आप सैनिक रूप में रह रहे हैं, आपको हर कष्ट सहना है हमारे राष्ट्र के लिए। पर नाम जब करो तो अध्यात्म बल आपकी रक्षा कर लेगा, नहीं फिर गड़बड़ हो जाएगा। देखो, आप परिवार से दूर हैं, आप विक्षिप्त हो जाएँगे जब काम सताएगा आपको। जब आपके परिवार का मोह आएगा तो आपको विक्षिप्त कर देगा, और वही भजन बल आपको उस विक्षिप्तता से बचाएगा। इसलिए नाम जप कीजिए और प्रसन्न लाओ सबको वो श्री जी के प्रसाद अच्छे वाले वस्त्र पहन लाओ और सख, सखियों को चुनरी उड़ा दो, सखियों दे दो सबको, सबको पहले सबको। हम हृदय से सम्मान करते हैं आपका और हृदय से मंगल कामना आपकी मनाते हैं। आप स्वस्थ रहिए, स्वस्थ रह के हमारे देश में, जो हमारे देश की सेवा में और अपने परिवार को सुख देने की भावना में रहिए। आपके आचरण ऐसे होने चाहिए, आपके परिवार को सुख हो, हमारी राष्ट्र सेवा बने।
आप सभी आ जाइए।
श्री राधे। एक बार वो भी बोल दो, वंदे मातरम। भारत भारत माता की।
माता के।
ये ये हमारी छाती का आनंद जय।